हाई वीवर्स इस्टरीटू वीडोट को में आपका फिर से स्वागत हैं और आज हम बात करेंगे इंटरनेट के टोपिक पर और आज का हमार टोपिक है इंटरनेट पर आधा कार्ड का एडरस कैसे बदलते हैं फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमें अपने आधा कार्ड का एडरस चैंज करना होता है जब आपको आधा कारड के address को चैन्ज करने की जुरूत पूड़े तो किस तरह से आप internet पर आधा काड का address चैन्ज करेंगे वो मैं आज आपको सिखाऊंगा दीखे सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको अपने computer के browser में जाना है जो भी आपने इंस्टोल कर रखा हो मैंने अपनी computer में Chrome browser इंस्टोल किया हुआ है तो मैंने Chrome मों खोल दिया है अब यहाँ पर आपको लिखना है resident.uidi इसके बाद सबसे पहले जैसे आप यहाँ पर देखें resident.portal जो यह फर्स्ट लिंक है यह इसकी homepage है और यह आप देख रहे हैं थोड़े लिंक दिये हुए हैं यहाँ पर आप क्लिक करें या इसकी man website हो खोलें और man website हो खोलने के बाद यहाँ पर देखें अपडेट डेटा इस पर क्लिक करें जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर देखें यह लिखा हुआ है update आधार data इस पर क्लिक करें यह देखें यह फर्स्ट फोर्म है इसे पढ़ लेजेगा उसकी वाद पढ़ने यह वाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक यह अभी open हो जाएगा खुल करके आएगा वहीं कह रहा है कि entry और आधार नंबर जिस आधार कार्ड़ का आपको एड्रस चैंज करना है कि उसका यहाँ पर आप नंबर डालें यह और उसकी बात देखें हैं यहाँ पर आपको यह code डानना है जो यहाँ पर दिया हुआ है कि और सेंड और टीप पर क्लिक करें कि देखें यू विल रिसीव वन टाइम पासवर्ड और टीप ओन यह नंबर जो इस आधा अधाँ कर पर थे मॉबाय्व होगा उस मुबायल नंबर पर एक मेस्ज जाएगा जो आपको यहाँ पर टाइप करना है देखें मेरे मुबाइल पर जो मेरा रजिस्टर मुबाइल नमबर है इस आधार काड़ पर उसको जो पासवर्ड है वो मुझे मिला है पच्पंच 206 और मैं इसे यहां पर आपको और टीपी पासवर्ड डाना है जो आपको मुबाइल नमबर पर मिलेगा और ध्यान नहीं कि यह पासवर्ड उसी मुबाइल नमबर पर आएगा जो इस आधार काड़ पर रजिस्टर होगा देखें लोगन पर क्लिक करने के बाद देखें यह कहारा है कि लोकल लैंगवेज्थ हिंदी देखें यहां पर आपको च्जोज़ करना है जेंडर डेट अब बर्थ जो भी आपको यहां पे च्छेञज करनी हो ठीक यह बहुत सारे ओपसंस दीवे हैं मुझे खाया है तो इसके बाद यहां से सम्मिट कर दूँगा और जिदिए आपको कुछ और भी चैन्ज करना हो तो चैन्ज कर सकते हैं माल लिजे मुबाइल नंबर और एमेल डी चैन्ज करने है मुझे यह भी मैंने चैन्ज करने के लिए डाल दिये यह अभी खुल करका जाएगा यह देखे यह आपके सामने फॉर्म खुल करका आगया है यहां पर आपको डालना है वह जो भी आप चैन्ज करने चाहते हैं आप बिल्कुल चैन्ज करते हैं पूरी तरह से मैं यहां पर डालता हूं मुम्मन नसीम उसके बाद हाउस नंबर यहां पर डालना है आपको और यहां पर आपको स्ट्रीट अब जो गले नंबर है वो डाल दें तो छोड़ भी सकते हैं और छोड़ दें आप इसे कि लैंड मार्क इस्तान का च्छीन कोई डालना आपके जो आपका कोई हो गले नंबर जो भी है उडाल दीजिए मेरा नहीं है मैं नहीं डाल लाओं जो जो इस है वो डाल देता हूँ लाओ देखिए आप डालने के बाद पिन कोड़ पिन कोड़ जो भी है उडाल दीजिए और उसके बाद आपको गाओं जो भी आपका सहर हो वो चूज करेंगे आप यह देखिए अमरे गाओं का नाम यह है यहां पर चूज कर लें आपके गाओं का नाम भी यहां पर आजागा जैसे यह आप कोड़ डालेंगे पिन कोड़ उसके बाद पॉस्ट ऑफिस है यहां पर चूज कर लें कि देखिए यह जो डेटा है अटमेटिक ही फिल हो जाएगा देखिए मुबाइल नंबर मुबाइल नंबर जो आपको यहां पर डालना है अपना उडाल दीजिए चैन्ज जाएगा आपको मुबाइल नंबर यहां चैन्ज करना चाहते हैं कि यहां पर इमेल आइडी अब एक बार आप डेटा को चेक कर लें यह वाइफ ओफ है यहां पर हिंदी मैं आटमेटिक कनवर्ट होगा आपको उस्ट करने जोड़ नहीं है यहां पर देखिए निर्मान जो हाउस का नंबर है और स्ट्रीट गड़ी नंबर जो हो डाल दीजिए देखिए मेरा लगभग सब कुछ से यह हैं मैं यहां से सम्मीट अब्लेट करता हूँ देखिए यह हमारा जो अब नए अधार काड़ पर एड्रस निकल करके आएगा च्छाप करके आएगा वह यह होगा और उसके बाद यहां से आपको कंफर्म पर जो डायलबोक्स जाय से चेक करना है और पॉसिट पर क्लिक करना है यह देखिए अब आपको यहां पर देखिए प्रूफ ओफ एड्रस डॉकुमेंट यहां पर आपको एक डॉकुमेंट फाइल अटेच्च करनी है यह फाइल इसले अटेच्च करनी है क्योंकि उन्हें वेरिफाय करना है कि क्या जो आदमी इसलिए आपको एक यहां पर फाइल को चूज़ करना होगा यह तो आपको वह पासपोर्ट हो यह बहुत सारे चीज़ हैं जिनके आधार पर आप अपना आधार काड़ का एड्रस चैन्ज़ कर सकते हैं जो आपके पास हो यहां से चूज़ कर लें आपके और पर इन फाइल है इस फाइल अपलोड हो रही है दीए फ्रेंड से हमारी फाइल अप्लोड हो गई है अब यहां चाहिए आपको सम्मिट पर क्लिक करना है जिए आप इसे हैट आना चाहते हैं कोई दूसरी फाइल जोरना चाहते है तो यहां पर रिमीब क्लिक करें के दूसरी फाइल अटैच कर सकते हैं और आपको यहां पर स कर दो यसे एस कर दें अब आप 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 अप आप आप अप आप इसे नॉट करने त्यूस्ण, जिसी-प्रिंट कर लिए जैसे डाउनलोड कर लिए, डाउनलोड कर लाए फायल को इस धळी, ये फायल डाउनलोड होने लगी है, फिटर में ये मिरे यूजफुल हो गई मैं अधारकार को डाउनलोड कर Windsor которых का उखा यूज़ हो गालंट है इसका हो गाल तो इस तरह से आप अपने आधाकार काड़ डेटा वह मुबाइल नंबर भी हो सकता है या इमील आईडिये या नाम या डेट बर्थ इन में से किसी को भी चैन्ज कर सकते हैं तो इस तरह से किसी को भी हो सकते हैं तो इस तरह से किसी को भी हो सकते हैं